यूपी में टीजीटी के चौबीस हज़ार से ज़्यादा जो पद हैं वो रिक्त हैं। अगर ये इन पदों पर भर्ती हो जाए तो कहीं ना कहीं बीएड के बहुत सारे छात्रों को जो है यहाँ पर सरकारी नौकरी मिल सकती है। लेकिन कहीं ना कहीं जो मामला है वो नए शिक्षा सेवा चयन आयोग को लेकर के फंसा हुआ है। पुरानी भर्तियां भी जो इकतालीस सौ तिरसठ पदों पर चल रही हैं उसकी भी एग्जाम डेट जो है घोषित नहीं हो रही है। इसी बीच जो है यहाँ पर ये बताया गया है, एक आंकड़ा आया है कि चौबीस हज़ार से ज़्यादा पद जो है टीजीटी में रिक्त हैं। इस पर भी हम लोग बात करेंगे और यूपी ट्रिपल एस सी पेट के जो सेंटर हैं उसमें कहाँ पे बदलाव हो सकते हैं जिस पर बात चल रही है उस पर भी हम लोग बात करने वाले हैं। bpsc tre के सभी छात्रों के लिए कौन सी खुशखबरी है उनको भी हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए आप लोगों का स्वागत है आज की मॉर्निंग अपडेट में और देखते हैं कि आज जो है न्यूज़पेपर के माध्यम से कौन कौन सी अपडेट यहाँ पर आई है। चलिए बढ़ते हैं आगे। सबसे पहले यहाँ पर लिखा हुआ है, आप इनको देखिए, आज की न्यूज़पेपर की अपडेट है कि रिक्त पदों की संख्या तो बढ़ गई पर भर्तियां जहां की तहां अटकी हैं। माध्यमिक विद्यालयों से लेकर महाविद्यालयों तक पुरानी भर्तियां फंसी हुई हैं। इसको हम थोड़ा सा अच्छे से पढ़ेंगे यहाँ पर इस वाली अपडेट में। इसमें लिखा कि रिक्त पदों की संख्या बढ़ी लेकिन भर्तियां अटकी। नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन में लेट लतीफी से अभ्यर्थी परेशान हैं। माध्यमिक से लेकर महाविद्यालयों तक पुरानी भर्तियां फंसी हैं। प्रदेश के अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों और महाविद्यालयों में शिक्षकों के सेवानिवृत्त होने से रिक्त पदों की संख्या लगातार बढ़ रही है और दूसरी ओर पुरानी भर्तियां जहां की तहां अटकी हुई हैं। शिक्षकों की संख्या कम होने से आने वाले सत्र में प्रशिक्षण सॉरी शिक्षण संस्थानों में पठन पाठन प्रभावित होने की आशंका है। इन्होंने ये भी बताया कि इकतालीस सौ तिरसठ पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया था। इनमें जो है टीजीटी के तैंतीस सौ तेरह तैंतीस सौ तेरह और पीजीटी के 850 पद जो है यहाँ पर शामिल हैं। इस भर्ती के लिए अगस्त 2022 में ही जो है ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। यानी अगस्त 2022 और इधर अब चल रहा है क्या, अक्टूबर आज चल रहा है, कम से कम 14 महीना हो गया इसकी आवेदन प्रक्रिया कंप्लीट हुए, लेकिन अभी इसकी एग्जाम डेट नहीं आई है और छात्र जो है इंतजार कर रहे हैं, कितना इंतजार करें वो तो पता ही नहीं कितना है। साथ ही साथ यहाँ पर एक आंकड़ा और आया है कि टीजीटी के दो जो है बीस हज़ार चार सौ पचासी पद और प्रवक्ता के चार हज़ार तीन सौ चौरासी, यानी अगर हम इन दोनों को ऐड कर दें तो तकरीबन जो है यहाँ पर अट्ठाईस चौबीस यानी पच्चीस हज़ार के आसपास जो है पद यहाँ पर हो जाते हैं टीजीटी और प्रवक्ता को मिलाकर यहाँ पर। तो आप ये देख सकते हैं फिलहाल इन ये भर्तियां कब आएंगी, तो जाहिर सी बात है ये सारी भर्तियां जब तक इकतालीस सौ तिरसठ पदों की भर्ती कंप्लीट नहीं हो जाएगी उसके बाद ही जो ये आ सकती है। हाँ, ये जरूर कर सकते हैं अगर करना हो उनको कि फिर से ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया चालू कर दें, जो नहीं छात्र भर पाए वो भी भर लें और इन पदों को भी इसमें जोड़ दें तो काफ़ी अच्छी बात होगी। तो फिलहाल अभी के लिए मैं आपको बता दूं तकरीबन चौबीस हज़ार से ज़्यादा नहीं, तकरीबन पच्चीस हज़ार पद जो है यहाँ पर रिक्त हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं। लेकिन यही दिक्कत है कि अभी जो है प्रक्रिया वहीं की वहीं ठप है। जब भी कुछ वहाँ पर पूछना जाओ माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड, तो वहाँ पर यही बता दिया जाता है कि अभी जो है जो है यहाँ पर जो नया शिक्षा सेवा आयोग है वो बन रहा है, उसके बनने के बाद ही एग्जाम डेट घोषित होगा। यानी ये भर्ती जो है काफ़ी लंबी जो है खिंचती हुई नजर आ रही है। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ।
अगली जो अपडेट है वो UP triple S C PET centre में बदलाव। यहाँ पर जो है बहुत सारे छात्रों को एक थोड़ा शंका है कि सेंटर में बदलाव होगा और उसका सबसे बड़ा रीजन मैं आपको बता दूं कि उनतीस तारीख को उनतीस तारीख को लखनऊ में भारत और इंग्लैंड का मैच होने वाला है और 29 तारीख को ही UP triple S C PET का जो है एग्जाम भी है। ऐसे में जो लखनऊ का जो सेंटर हो सकता है उसको चेंजेस किए जा सकते हैं। कल इसको लेकर के मीटिंग और बैठक होनी थी, हुई भी होगी, लेकिन अभी उसके बारे में कोई जानकारी जो है बाहर निकल कर नहीं आई है। तो फिलहाल जिनका भी सेंटर लखनऊ में है आपको परेशान नहीं होना है, आप लखनऊ के हिसाब से ही आप तैयारी करें, आप पूरा जो भी जहाँ पर जाना है जैसे जाना है उसकी आप तैयारी करें, लेकिन आप ऑफिशियल साइट जरूर विजिट करते रहें और साथ ही साथ इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, जिससे मान लीजिए हो सकता है कि उनतीस तारीख का सेंटर चेंज किया जाए तो आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाए। हालांकि चेंज होने के चांसेस थोड़े कम है क्योंकि एक बार जो है यहाँ पर सब कुछ निकल गया है, एडमिट कार्ड आ गया है, सब कुछ सूचना मिल गई, तो मुझे नहीं लग रहा है कि थोड़ा सा यहाँ पर सेंटर चेंज होगा। लेकिन यहाँ पर कल ये उम्मीद, कल ये बताया गया कि कल जो है इसको लेकर के एक बैठक है, क्योंकि उनतीस तारीख को ऑलरेडी भारत और इंग्लैंड का मैच है, वर्ल्ड कप का मैच है, तो भीड़ बहुत ज़्यादा वहाँ पर हो जाएगी और उधर पेट वाले भी छात्र रहेंगे तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि जो प्रशासन है वो लगभग पूरी की पूरी जो प्रशासन यानी पुलिस फोर्स है वो जो है सब कुछ जो है वहाँ पर जुटी रहेगी, क्या बोलते हैं इकाना स्टेडियम में, ठीक है। तो ऐसे में जो बाकी यहाँ पर जो पुलिस है प्रशासन, क्योंकि जाहिर सी बात है हर सेंटर पर पुलिस और प्रशासन भी चाहिए होती है, पेपर कैसे आता है कैसे जाता है सब कुछ जो है वहाँ पर निगरानी रखी जाती है, तो ऐसे में थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। अब देखना ये होगा कि इसका सेंटर चेंज होता है नहीं होता है, जो भी होगा मैं आपको अपने चैनल के माध्यम से तो बता ही दूंगा, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगली अपडेट है bpsc tre के लिए खुशखबरी क्या है, तो अपडेट ये निकल कर आ रही है कि bpsc tre की जो है मेधा सूची जारी की जाएगी, वेटिंग लिस्ट नहीं जारी होगी, मेधा सूची जारी होगी, तो इससे थोड़ा आप लोगों को फायदा मिल जाएगा। लिखा है वेटिंग के बदले मेधा सूची होगी जारी, प्राइमरी से उच्च माध्यमिक में मौका मिलेगा और वेटिंग के बदले मेधा सूची होगी जारी। ये एक यहाँ पर बहुत बड़ी अपडेट है। तो यहाँ पर प्राइमरी से माध्यमिक तक मौका मिल सकता है मेधा सूची में। देखो आपको बता दें कि एक अपडेट जो आ रही निकल के, काउंसलिंग में बहुत सारे छात्र बाहर हो रहे हैं, किसी का डीवी नहीं बनना है, क्योंकि बहुत सारे छात्र फेल हैं, ऐसे में देखना होगा कि ये क्या हो सकता है। फिलहाल यहाँ पर अच्छी अपडेट आ चुकी है कि माध्यमिक में मौका मिलेगा, प्राइमरी से माध्यमिक तक मेधा सूची इसकी जारी की जा सकती है। तो फिलहाल जो भी अपडेट आएगी आपको इस चैनल पर बिल्कुल सही तरीके से दी जाएगी, तो इस चैनल को आप सभी लोग सब्सक्राइब किए रहिए, जिससे आपको नौकरी से जुड़ी सारी अपडेट पल पल की आपको मिलती रहे। ये रही आज की अपडेट, उम्मीद करता हूँ वीडियो जबरदस्त लगी होगी। जय हिंद, जय भारत।